एसएससी की उनतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी वैकेंसी आ चुकी है। एसएससी में हर साल लगभग चालीस हज़ार के आसपास की वैकेंसीज फिल की जाती है। Sivana academy चंबा ने एक ऑनलाइन कोचिंग प्रोग्राम स्टार्ट किया है, जिसकी घोषणा हमने पिछले कल कर दी थी। और इसमें सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या थी कि ये कोर्स मात्र ₹278 का होगा, ओनली ₹278। अब कईयों को ये था कि ऑफलाइन में और इसमें क्या फ़र्क होगा। भाई ऑफलाइन के अंदर हम आपको 10 से 4 पढ़ाते हैं, ये हमारा शेड्यूल है क्लासेस का, जिसमें स्टूडेंट को एक एक चीज़ बारीकी तक समझाई जाती है, पढ़ाई जाती है। वो अलग कोर्स है। ऑनलाइन 278 में आपको क्या देंगे? लोगों का प्रश्न था कि इतने कम अमाउंट में हमें क्या प्राप्त होने वाला है, क्या मिलेगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करेंगे, मटेरियल प्रोवाइड करेंगे, आपको टारगेट्स देंगे कि आपने इतने समय के अंदर जो है वो ये सिलेबस फिनिश करना है और उसके ऊपर मॉक टेस्ट लिए जाएंगे, आपको इवेल्युएट किया जाएगा, आपके नोट्स चेक किए जाएंगे। हमारा एकमात्र पर्पस इस कोर्स के जरिए एक कम्युनिटी बिल्डअप करना है, जिस कम्युनिटी में हमें हसलर्स क्रिएट करने हैं, वो लोग जो एग्जाम को लेके सीरियस हैं, घर में हैं, जॉब कर रहे हैं, कहीं यहाँ वहाँ हैं, लाइब्रेरीज में बैठे हुए हैं, उन्हें लगातार चलाए रखना। जिस तरह से जिम का ट्रेनर आ रहे लोगों के ऊपर नज़र रखता है और उनको आगे हासिल करता है कि उन्हें उन्हें लगातार उस दिशा में लेकर जाता है, उन पर काम करता है, सेम हमारी भूमिका होगी। इसकी डिटेल्ड एनालिसिस हम कैसे करने वाले हैं, इसकी जानकारी आपको अगली वीडियो में पूरी तरह से मिलेगी, जहां हमने डिटेलिंग से कहा है कैसे आपको ये कोर्स करवाया जाएगा, कैसे आपको आगे लेके जाया जाएगा। और इवन एक बात मैं फिर क्लियरली कह दूं, जब हमें लगा कि कोई कैंडिडेट सीरियस नहीं है तो हम उसकी फीस वापस करेंगे। आप नहीं कहेंगे, हम कहेंगे कि आप सीरियस नहीं हैं और आपका जो भी बनता है, अगर आपने टेन डेज लगाए हैं तो जो भी अमाउंट है वो कट करके remaining fees will be returned. This is our genuine promise.
Hello everyone, welcome to Sivana academy. आज जो हम SSC GD और पटवारी का कोर्स लॉन्च करने वाले हैं उसका प्राइस रहेगा ₹278। देखो, इस ₹278 में हम आपको पूरा पर्सनलाइज गाइड करेंगे, हम आपको कोच करेंगे, हम आपको वीडियोस प्रोवाइड कराएंगे, साथ में हम आपको नोट्स देंगे, साथ में हम आपको टेस्ट सीरीज देंगे, साथ में हम आपको इवेल्युएट करेंगे टाइम टू टाइम। इवेल्युएशन से मेरा मतलब है फॉर एग्जांपल, इवेल्युएशन से मेरा मतलब है फॉर एग्जांपल अगर आप में से कुछ लोग बहुत वीक हैं तो उन्हें हम सेपरेट करेंगे। जैसे कुछ लोग मैथ में काफ़ी वीक रहते हैं, राइट, कुछ लोगों को इकोनॉमी समझ नहीं आती है, तो उनको हम सेपरेट करेंगे और उनके साथ एक अलग से काम करेंगे।
लेकिन this course is not about the money. ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि ₹278 में हम पैसे से ही लॉन्च कर रहे हैं। This is more about the goodwill. मैं आपको बताता हूँ ये गुडविल से कैसे है। फॉर एग्जाम्पल, हमें लगा किसी ने इसे ज्वाइन किया और वो सीरियस नहीं है, बिल्कुल भी सीरियस नहीं है थ्रू आउट द जर्नी। उस कोर्स में हम सिर्फ और सिर्फ हार्डवर्क बच्चों को रखेंगे। आपकी जो बची हुई फीस होगी वो हम रिफंड करेंगे, डायरेक्ट रिफंड करेंगे और हम कहेंगे कि थैंक यू, आपके साथ हमारा साथ इतना ही, राइट। क्योंकि हम एक कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हैं। कम्युनिटी बिल्ड करने का मतलब है कि हमें अच्छे लड़के चाहिए, खासकर वो चाहिए। देखो, अगर आप स्लो लर्नर हो वो प्रॉब्लम नहीं है, वो बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप हार्डवर्क ही नहीं करना चाहते हो, जस्ट आपने कोर्स ज्वाइन कर लिया और आप आंखें बंद करके बैठे हो, देन तो फिर ना हम आपके साथ चलेंगे और ना ही हम आपको फिर आगे जर्नी में कंटिन्यू रखेंगे। आप वापस हमारे ऑफिस आइए, ऑफिस आकर जो आपकी बची हुई फीस होगी उसे हम रिफंड करेंगे, इस पैसे को भी हम रिफंड करेंगे, right. So this is the course और इसी कोर्स को मैं आपको डिटेल वाइज बताऊंगा। प्लीज़ अच्छे से समझना है आपने इसको, नहीं अच्छा लगे मत लेना, बिल्कुल भी मत लेना, लेकिन अच्छे से एक बार समझना है, राइट। क्योंकि मैंने अभी आपको कहा, आप तो डिसाइड कर सकते हैं कि ओके मुझे इस कोर्स में नहीं रहना है, मुझे यहाँ से चले जाना है, ये आपकी मर्जी है। लेकिन साथ में हम भी डिसाइड करेंगे, अगर हमें लगेगा कोई बच्चा मेहनत नहीं कर रहा है, बस उसने कोर्स ले लिया और उसके बाद मेहनत नहीं कर रहा है, हमको फिर वो बच्चा ग्रुप में नहीं चाहिए। दो तरह के हैं, एक तो वो हार्डवर्क नहीं कर रहा है, राइट, और दूसरा है जो कि स्लो लर्नर है। इस स्लो लर्नर के साथ हम सबसे ज़्यादा काम करेंगे थ्रू आउट द जर्नी। आपका हमारा साथ सिर्फ SSC GD तक नहीं रहेगा। हम चाहेंगे कि भगवान करे कि आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में निकले, लेकिन इसके बाद भी ये साथ जो होगा ना हमेशा रहेगा, राइट। एक बार आप Sivana IAS academy आइए, जिन्होंने इस कोर्स को परचेज किया है आप उनसे मिलिए, उनसे बात कीजिए, प्राइवेट में जाके बात कीजिए उनसे कि किस तरह से ये कोर्स चल रहा है और किस तरह से उनको बेनिफिशियल है, सिर्फ ₹278 में। अगर आपको नहीं लगता उसके बाद भी, ठीक है, उसके बाद भी आपने नहीं अप्लाई करना है। मैं दो लोगों की बात कर रहा था, एक थे जो हार्डवर्क, एक थे जो स्लो लर्नर थे। देखिए जो स्लो लर्नर है ना, इनके साथ हम मेहनत करेंगे, ठीक है। एक है जो हार्डवर्क बिल्कुल नहीं कर रहा है, उसको हम सीधा रिफंड करेंगे फीस कि सर थैंक यू, हमें आप नहीं चाहिए। क्योंकि देखो हम एक अच्छी कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हैं जहाँ पे एक दूसरे को आप देख के इंस्पायर हो। अगर आपको वन प्लस वन टू ये भी नहीं आ रहा है ना, तो हम आपको टेक्निक बताएंगे कि वन प्लस वन को टू को किस तरह से आप डिफाइन करो, आप समझो। This is slow learner, ये हम करवाएंगे। इसके लिए आपको <clears throat> आई एम सॉरी, इसके लिए आपको इस चीज़ के लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप स्लो हो सकते हैं लेकिन आप हार्डवर्क नहीं छोड़ सकते। अगर आपने हार्डवर्क छोड़ा, हम आपका साथ छोड़ देंगे, आपकी फ़ीस को रिफंड करेंगे। अब मैं एक एक कोर्सेज की जो डिटेल है उनको डिस्कस करूंगा आपके साथ।
फर्स्ट है कॉम्प्रिहेंसिव Hand-Holding Guidance। इसका मतलब क्या है, आप जैसी एंट्री लोगे ना हमारे पास, हम पहले आपको इवेल्युएट करेंगे कि आपकी स्टेज क्या है। जैसे कुछ स्टेज में कुछ बच्चों का मैथ अच्छा होता है, कुछ बच्चों का मैथ अच्छा नहीं होता है, कुछ बच्चों की इकॉनमी अच्छी होती है, कुछ की नहीं होती है। हम आपको बताएंगे कि आपको इन दोनों को किस तरह से एक्सेल करना है। अगर आपकी ज्योग्राफी ठीक है ना, हम आपको कहेंगे आप ज्योग्राफी को कम टाइम दो, उन जगहों को टाइम दो जहाँ पे इंपॉर्टेंट है, बाकी मैथ में ज़्यादा टाइम दो, इकोनॉमी में टाइम ज़्यादा टाइम दो, राइट। ये Hand-Holding Guidance है। हम आपको साथ साथ लेके चलेंगे, एक साथ लेके चलेंगे। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में कहा कि हमें जो मेहनत नहीं कर रहे हैं ना, वो बच्चा तो हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए, टू बी ऑनेस्ट नहीं चाहिए। ₹278 में हम यहाँ पे कोई घंटे झंडे तो गाड़ नहीं रहे हैं, राइट। हम यहाँ पे सिर्फ बैठे हैं एक अच्छी कम्युनिटी बिल्ड हो, राइट। हमारी उन लोगों के साथ इंटरेक्शन हो, उस कम्युनिटी के साथ इंटरेक्शन हो जो मेहनत करने के लिए एक्चुअली तैयार है, राइट। तो this is all about the comprehensive Hand-Holding Guidance. Second thing, 100 MCQ। अब ये क्या है? फॉर एग्जांपल आपने इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ा, जिसे हम सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं। आपने पढ़ा, जैसे ही एक चैप्टर आपने पढ़ा ना, हम उसके आपको 100 एमसीक्यू देंगे। जो MCQs होंगे ना, कुछ तो हमारे बनाए होंगे, कुछ जो फ्रीली अवेलेबल है ना, हम वो आपको बताएंगे कि सर आप इस वेबसाइट पे जाओ, आपको 1 से लेकर 20 तक सिर्फ एमसीक्यू करने हैं, बाकी नहीं करने हैं। इन एमसीक्यू का एनालिसिस हम आपको बताएंगे, इस एमसीक्यू को कैसे अटेम्प्ट करना है ये हम बताएंगे। तो फॉर एग्जांपल अगर एक चैप्टर का, अगर आपके पास एक चैप्टर का एक चैप्टर का 100 एमसीक्यू हुआ और फॉर एग्जांपल एंशिएंट हिस्ट्री में टोटल 10 चैप्टर हुए, तो 10 चैप्टर के आपके हो गए 1000 एमसीक्यू, और इसी तरह से मेडिवल और मॉडर्न हिस्ट्री के आपके 3000 एमसीक्यू, और इस 3000 एमसीक्यू में से सिर्फ और सिर्फ आपको आएंगे 3 एमसीक्यू। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, आपने अगर ये पूरा फॉलो किया ना, ये 3000 में से जो 3 एमसीक्यू आपको फाइनल में आएंगे ना, ये सिर्फ और सिर्फ इन्हीं से आएंगे, 101% इन्हीं से आएंगे, बाकी इससे बाहर से आने वाले कोई नहीं। मैं आपको थोड़ा एग्जाम का पैटर्न समझाना चाहूँगा। एग्जाम के पैटर्न में क्या होता है, कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ क्वेश्चंस होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको, मुझे टाइम दीजिए प्लीज़। जैसे कुछ क्वेश्चंस होते हैं, 60% ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपके स्टैटिक से कंप्लीट होते हैं। अब स्टैटिक क्या होता है? स्टैटिक मतलब जो कि आपने बुक्स पढ़ी है उनसे कंप्लीट होंगे, राइट। बाकी के जो 20% होंगे ना, ये होंगे आपके करंट अफेयर, आपकी नॉलेज, आप कितने एक्टिव हो, आप कितना अपने आसपास ऑब्जर्व कर रहे हो, और ये भी हम आपको सिखाएंगे, ये चीज़ भी हम आपको सिखाएंगे कि आपको किस तरह से एक्टिव रहना है। रटनी नहीं है करंट अफेयर, बिल्कुल भी नहीं रटने। हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से सोर्सेज फॉलो करने हैं और एकदम बिल्कुल एक रिलैक्स होकर इन करंट अफेयर को कंप्लीट करना है। बाकी के जो 20 क्वेश्चंस है ना, ये वो क्वेश्चंस होते हैं जो कि एग्जामिनर डालता है ताकि आपका मोराल नीचे गिरे, देखो, आप डिफेंस सर्विस में जाओ, पटवारी में जाओ, किसी में भी जाओ, एग्जामिनर हमेशा चाहेगा कि हमें एक ऐसा बच्चा चाहिए, ऐसा इंसान चाहिए जो कि इमोशनली इंटेलिजेंट हो। इमोशनली इंटेलिजेंट का मतलब जो कि किसी भी परिस्थिति में अपने दिमाग से काम ले, अपना आपा ना खोए। और ये ट्वेंटी क्वेश्चन ना सिर्फ इसलिए डाले जाते हैं ताकि आपका आपा वहाँ पे आपके हाथ से निकले, आपको लगे कि बस ख़त्म है, अब मुझसे पेपर नहीं निकलेगा। और आप हमेशा देखोगे, मैं भी लास्ट टाइम, लास्ट वीक ही मैं आपके पेपर एनालाइज कर रहा था, मैंने देखा कि ये जो ट्वेंटी क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन के फ्रंट में डाले जाते हैं। जैसे आप क्वेश्चन खोलोगे ना, ये ट्वेंटी क्वेश्चन वहाँ मिलेंगे। ट्वेंटी नहीं मिले तो पाँच यहाँ पे मिलेंगे, पाँच बीच में मिलेंगे, पाँच एंड में मिलेंगे, इस इस तरह से ये मिलते हैं। ये क्यों है? ये एग्जामिनर आपकी साइकोलॉजी के साथ खेल रहा है कि भाई साहब ये ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे, अगर आपका मोराल गिरा, पहले पेज में ही आपको पाँच या दस क्वेश्चन नहीं आए, आप आगे के पेपर नहीं कर पाओगे। तो हम ये भी आपको बताएंगे, ये चीज़ भी हम आपको बताएंगे कि किस तरह से इन्हें हैंडल करना है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो एक तो हमारे पास रह गया स्टैटिक, जो कि हम बुक से करेंगे, जिनके हम, जो मैं अभी बात कर रहा था कि हम आ, हर एक चैप्टर के हंड्रेड एमसीक्यू लगाएंगे, इस बारे में बात कर रहा था, ये तो इन स्टैटिक से हो जाएंगे। जैसे अगर पूरी हिस्ट्री के आपके तीन हज़ार क्वेश्चंस हो गए हैं और पॉलिटी के भी आपके तीन हज़ार क्वेश्चंस हो गए हैं, ज्योग्राफी के भी तीन हज़ार क्वेश्चन हो गए हैं, तो मुझे बताओ क्या इस तीन हज़ार आपके नौ हज़ार क्वेश्चंस में से क्या आपको बारह क्वेश्चंस भी नहीं फंसेंगे क्या फाइनल में? ऑब्वियसली फंसेंगे, और वो हैं इस सिक्सटी परसेंट से। ट्वेंटी परसेंट करंट अफेयर हुआ, ट्वेंटी परसेंट जो है आपका है मोराल गिराने के लिए। और इस ट्वेंटी परसेंट, इन ट्वेंटी परसेंट और इन ट्वेंटी क्वेश्चंस में से कम से कम पाँच क्वेश्चन ऐसे होंगे ना जो हम करके निकलेंगे नॉलेज से, अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड से। अब आप बोलोगे कि प्रेजेंस ऑफ माइंड कैसे लाएं, है ना, कईयों को लगता है कि प्रेजेंस ऑफ माइंड नहीं लाया जा सकता है। मैं आपको एक विराट कोहली की एक बात बताना चाहूँगा। विराट कोहली ने कहा कि जब मैं मैदान पे जाता हूँ ना, मैं ये नहीं देखता हूँ कि बॉल कितनी स्पीड से आएगा, बॉलर कौन है, कैसा है। मैं हैबिचुअल हूँ इस बात से कि जब मैं जाऊँगा मैं वहाँ पे हंड्रेड परसेंट दूंगा, जो मेरे पास टेक्निक्स हैं, जो मेरे पास नॉलेज है उसको यूज़ करूँगा, हंड्रेड परसेंट उसको यूज़ करके इन चीज़ों को निकालूंगा। इसे कहते हैं न्यूरोप्लास्टिसिटी। न्यूरोप्लास्टिसिटी का मतलब होता है कि आप बार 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 ऐसे डेंजरस क्वेश्चंस को देखो और अपने मन को बोलो कि ऑल इज़ वेल, सब कुछ ठीक होगा। इससे ना आप पांच क्वेश्चन निकाल के लेके जाओगे। ये ट्वेंटी के ट्वेंटी क्वेश्चन किसी से नहीं होते। लेकिन सबसे बड़ी बात आपको बताऊं मैं, बच्चे क्या करते हैं, बच्चों के ये क्वेश्चन ठीक होते हैं लेकिन कट ऑफ करते हैं डिसाइड। ये सारे स्टैटिक पढ़ रहे हैं, सारे एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं, सारे जो भी मैं आपको वीडियोस बनाऊंगा वो पढ़ रहे हैं। शायद हम यहाँ पे आपको नौ हज़ार से ऊपर अगर हम आपको एमसीक्यू करा दें वो यहाँ से थोड़ा डिफरेंट होगा, जहाँ पे थोड़ी आपको एज मिल सकती है। लेकिन ये जो दो पोर्शन है ना, ये हर कोई सेम कर रहा है, इसमें कोई चेंज नहीं है, हर कोई सेम कर रहा है।
यहाँ पे इसे कहते हैं इंटेलेक्चुअलिटी। यहाँ पे हम आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड बिल्ड करेंगे, यहाँ पे मेहनत होगी ज़्यादा। ये जो रिसोर्सेज है ना, ये जो फ्रीली रिसोर्सेज है ना, हम उसका यूज़ करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। जो बेस्ट रिसोर्सेज फ्रीली अवेलेबल है ना, उनसे हम आपको बताएंगे कि इसका किस तरह से यूज़ किया जाएगा, राइट। लेकिन जो ये ट्वेंटी परसेंट है ना, ये ये आपको कट ऑफ के अंदर लेंगे और इसके रिलेटेड किस तरह से एक न्यूरोप्लास्टिसिटी, विराट कोहली की तरह के माइंडसेट पैदा किया जाएगा, वो हम बनाएंगे। देखो, मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि मैं आपको विराट कोहली बना दूंगा, right. He is a very very one of the greatest sports person I ever I have ever seen. But मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जो उन्होंने न्यूरोप्लास्टिसिटी की बात की है ना, वो हम यहाँ पे डेवलप करेंगे। अगर हम उस न्यूरोप्लास्टिसिटी के ट्वेंटी परसेंट तक भी पहुँचते हैं, हंड्रेड परसेंट अचीव नहीं करते हैं, तब भी हम यहाँ से पांच क्वेश्चन निकाल लेंगे। और ये है एमसीक्यू और इस गाइडेंस का सारा प्रोग्राम। आई होप आपको यहाँ पे समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट प्रोग्राम पे चलते हैं, सॉरी नेक्स्ट माइन्यूट्स पे चलते हैं, जो कि है post test discussion. Indus valley civilization को ही रखते हैं, मे बी आप में से बहुत बच्चों ने पढ़ा होगा। एक चैप्टर पढ़ा, सिर्फ एक चैप्टर, हंड्रेड एमसीक्यू किए हमने। हंड्रेड एमसीक्यू के बाद हंड्रेड एमसीक्यू के बाद हम उसका डिटेल एनालिसिस करेंगे। हम उसमें देखेंगे कि कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो बार बार रिपीट कर रहे हैं। जैसे कुछ क्वेश्चन बार बार रिपीट करते हैं ना, है ना, कि कौन सी सील मिली है, क्या इंडस वैली में हॉर्सेज मिले हैं कि नहीं, राइट। कुछ क्वेश्चन रिपीट करते हैं, वो तो हो जाएंगे। सेकंड क्वेश्चन है कि कौन से आ सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल किसी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ने कोई सर्वे किया है इंडस वैली में, जैसे आपका ये है आपका India, to with due respect, ये आपका इंडिया, और अगर यहाँ पे आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन है ना, तो यहाँ पे किसी आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या की होगी, रिसर्च की होगी और उसने कुछ नया पाया होगा, तो उसको भी हम इस नोट्स के साथ इंटीग्रेट कराएंगे, राइट। इवन इन नोट्स में जो Post-Test Discussion होगी उसमें मैं आपको बताऊंगा जो क्वेश्चन आपके रॉन्ग हुए ना, जो आप क्वेश्चन आपके गलत हुए ना, उसको कैसे दोबारा ठीक करना है, उस गलत क्वेश्चन से आपने कैसे अंडरलाइन करना है और उस अंडरलाइन से कैसे आपने इन सब के शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। मैं शॉर्ट नोट्स के बारे में बाद में डिस्कस करूंगा। This is the one of the important thing जो कि हम आ, इस इस पूरे कोर्स में करेंगे, राइट। आई होप कि आपको Post-Test Discussion समझ आ गया हो। हर टेस्ट के बाद हम डिस्कशन करेंगे, उन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हम जो ऐप के थ्रू आपको क्वेश्चंस देंगे, हमें वहाँ पे पता लग जाएगा, एक ग्राफ होगा कि कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा गलत हो रहा है, उस क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेंगे, पूरे उन क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर लेंगे कि ये क्यों गलत हो रहा है, राइट। उसके बाद Doubt Solving Session. देखो मैंने आपको कहा था, एक है बच्चे जो हार्डवर्क करते हैं, राइट, एक है बच्चे जिन्होंने पहले पढ़ा है, उनको हम टॉपर कह सकते हैं, बट वो टॉपर नहीं होंगे। ये टॉपर डिसाइड नहीं किए जाएंगे तब तक जब तक आप टेस्ट ना दो। मैंने बहुत से बच्चों को ऐसे दिया है जिन्होंने ये टैग ले लिया कि सर हम कोचिंग में टॉपर हैं, उनसे टेस्ट नहीं निकलता है।
ये इशू मैंने देखा है, इसलिए मैं बच्चों को कहता हूँ कि हमेशा ज़मीन में रहो, जुड़ के रहो, हमेशा अपने आँख, कान, नाक सब कुछ खुले रखो। तो फर्स्ट कैटेगरी ये होगी, ठीक है। इससे आपको थोड़ा बचना है, आपको अपने आप को ज्यूम नहीं करना है कि आप टॉपर हो। इवन अगर आप टेस्ट निकाल भी लोगे तब भी आपको नहीं समझना टॉपर हो, ठीक है। वही चीज़ आपको हम्बल बना के रखेगी। सेकंड थिंग हार्डवर्क, और थर्ड थिंग है कि स्लो लर्नर। देखो, जब मैं पढ़ रहा था ना, I was in this category, मैं इस कैटेगरी में था, तो मैं यहाँ पे आपका दर्द तो समझ सकता हूँ कि जो स्लो लर्नर है उनकी क्या पेन है, राइट। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, Doubt Solving Session जो होंगे ना, इन पे ज़्यादा फोकस दिया जाएगा, क्योंकि मुझे पता है इनके बहुत से डाउट रहते हैं। इनका ये भी डाउट रहता है कि कितना पढ़ूँ, राइट, कि अभी सर जो आप करवा रहे हो क्या वो इनफ है, और उसके बाद मैं इसके अलावा कितना पढ़ूँ, राइट। तो ये जो छोटे मोटे डाउट्स होंगे ये मैं क्लियर कराऊंगा, पर्सनलाइज क्लियर कराऊंगा, ताकि आपके डाउट ना रहे। दिस इज़, देखो जैसे बच्चा, एक माँ जो है वो अपने बच्चे को एक चम्मच से फीड करती है, जिसे हम स्पून फीडिंग कहते हैं, बस ये वही है। लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ मुझे आपकी चाहिए, वो है हार्डवर्क। मैं इस चीज़ पे बार बार एम्फेसाइज कर रहा हूँ। ₹278 मैं आपके बैंक में डालूंगा, आप कोचिंग आइए, आपके पैसे ₹278 मैं आपको वापस दूंगा अगर आप हार्डवर्क नहीं करोगे तो। यहाँ पे ये कंडीशन नहीं है कि सर हमारा मन हो गया अब हम निकल रहे हैं, आपका मन हो गया आप निकलो, लेकिन इस बात का हमेशा याद रखना, ये चीज़ अगर आप नहीं करोगे ना, हार्डवर्क ये अगर आप नहीं करोगे ना, आपको मैं खुद बोलूँगा कि सर प्लीज़ हमारा और आपका रिश्ता यहीं तक। नेक्स्ट आता है इसमें chapter highlight and underline underline techniques. आपने हर बार एक ऐसा बच्चा तो देखा होगा जिसकी बुक में ऐसे हर जगह अंडरलाइन रहते हैं, मतलब वो इतने अंडरलाइन होते हैं, हर एक लाइन उसने अंडरलाइन की होती है, राइट। आपने देखा होगा पूरी की पूरी कॉपी उसने अंडरलाइन करके रखी होती है, और पेपर के एंड में उसको पता ही नहीं है कि पढ़ना क्या है। तो ये क्या है, फॉर एग्जांपल इंडस वैली पे ही रहते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन हमने किया, ये बन गए उसके नोट्स बन गए, राइट। अब इन नोट्स को हम क्या करेंगे, वही हाईलाइट करेंगे जिसकी ज़रूरत है, सब हाईलाइट नहीं करेंगे। जैसे ये, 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 मैं आपको बताऊंगा कि यही चीज़ हाईलाइट करनी है और कुछ नहीं। आपकी एक शीट बनेगी, शीट क्या होगा, जैसे आपके नोट्स होंगे ना, जैसे ये नोट्स हैं वो इस तरह की शीट होगी, यहाँ पे लिखोगे आप नोट्स, राइट, और बीच में करोगे आप हाईलाइट, जो मैं कहूँगा पूरा हाईलाइट नहीं करना है। उसके साथ इन नोट्स से जो भी ये नोट्स बनाए जाएंगे, इन नोट्स को लेकर, इन नोट्स को लेकर यहाँ पे हम शॉर्ट नोट्स बनाएंगे। अब बोलोगे सर हमने नोट्स तो बना लिए हैं, शॉर्ट नोट्स क्यों बनाएंगे? देखो फॉर एग्जांपल एक पूरा पैराग्राफ है, पूरा एक पैराग्राफ है, जैसे ये है, हमने इसको पढ़ा, हमने इसको पढ़ा, इसको समझा, पूरा समझा, अंडरस्टैंड किया पूरा। उसके बाद हम क्या करेंगे ना, इसके छोटे छोटे माइन्यूट्स निकालेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल सुप्रीम कोर्ट की बात है, सुप्रीम कोर्ट को 65 ईयर तक रिटायर किया जाता है। मैं बच्चों के साथ डिस्कस कर रहा था ये 65 पे अगर उसको रिटायर किया जाता है ना, हम यहाँ पे डायरेक्ट लिखेंगे सुप्रीम कोर्ट 65 आर, आर का मतलब रिटायर, और ये ऐसा नहीं है कि लिख देंगे, इसको बार बार रिवाइज करेंगे। और जब आप एग्ज़ाम के एक दिन पहले एग्ज़ाम देने जाओगे ना, जैसे ही आप एंट्री लोगे ना, आपके पास सिर्फ ट्वेंटी पेजेस होंगे, सिर्फ ट्वेंटी पेजेस होंगे शॉर्ट नोट्स के, जिन्हें कि आप एग्ज़ाम से पहले पढ़ोगे। एग्ज़ाम कल है, एक रात को पहले कल है एग्ज़ाम। आप देखा होगा कि बच्चों ने जो एग्ज़ाम दिया होगा उनको एग्ज़ाम से पहले डर लगता है कि यार पढ़ा कि नहीं है ना, इतना सारा पढ़ा है, सब कुछ पढ़ा होता है, लेकिन वहाँ पे उनका कॉन्फिडेंस जो है ना वो गिर जाता है। और कॉन्फिडेंस सर आपका गिरता है अगर आपके पास शॉर्ट नोट्स नहीं है। एग्ज़ाम से एक रात पहले क्या आप बीस पेजेस को रिवाइज कर सकते हो? आराम से कर सकते हैं। और इस बीस पेजेस में कुछ नहीं होगा, ये शॉर्ट नोट्स होंगे जो कि आपके मेन नोट्स से बनेंगे। मेन नोट्स से छोटे छोटे नोट्स हम निकालेंगे। Supreme court sixty five, that's it. Supreme court appoint collegium. अगर आपको समझ नहीं आ रहा ना ये क्या है, मैं आपको बताऊंगा, लेकिन बिलीव मी ये पूरा जो पेज होगा ना उसको हम चार से लेकर पांच वर्ड में ख़त्म करेंगे। चार से पांच वर्ड में पूरा ख़त्म करेंगे। और पूरे पेज को उन चार पांच वर्ड ऐसे होंगे ना, जैसे आपके माइंड में क्लिक होंगे ना, आपको लग जाएगा पता कि ये पूरा का पूरा टॉपिक क्या है। यहाँ पे मैं एक चीज़ को थोड़ा एम्फेसाइज करना करना चाहूँगा जिसका नाम है एक्टिव लर्निंग। एक्टिव लर्निंग क्या है? देखो, आप सभी ने ना सिर्फ रट्टा मारना सीखा है। टू बी ऑनेस्ट मैंने भी रट्टा ही मारना सीखा था, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे कुछ बुक्स को पढ़ा, कुछ चीज़ों को स्टडी किया, जैसे कुछ मेडिकल साइंस की जो स्टडीज़ हैं उन्हें मैंने पढ़ा, और वहाँ से मैंने एक चीज़ पाई कि रट्टा मारने से आप ना समझ नहीं सकते हो किसी चीज़ को। जैसे मैं एक एग्जांपल बताता हूँ आपको, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलूँ कि आपके घर के पास जो गेट है उसका कलर क्या है, मे बी आपको याद नहीं होगा। आप बोलोगे सर थोड़ा सा वाइट है, थोड़ा सा शायद ब्लैक भी है, लेकिन लेकिन आप एग्जैक्ट नहीं बोल पाओगे कि इसका कलर जो है ना सर रेड है। लेकिन जब आप दोबारा घर जाओगे ना, वापस घर जाओगे ना, अब मैंने आपसे पूछ लिया आपके घर के पास वाला गेट क्या है, आपको वो कलर ना ज़िंदगी भर याद रहेगा। क्यों? क्योंकि मैंने आपसे पूछ लिया है, मैंने आपसे क्वेश्चन कर लिया है। सर इसे कहते हैं एक्टिव लर्निंग। जब आपके नोट्स बने होंगे ना, हम नोट्स को ऐसे नहीं पढ़ेंगे रैंडम यहाँ से यहाँ तक, नहीं, पहले ये पूछा, फिर ये पूछा, फिर ये पूछा, फिर ये पूछा, फिर ये पूछा, नोट्स के डिफरेंट पार्ट को पूछेंगे। मतलब कि ऐसे नहीं पूछेंगे कि घर के गेट है, गेट के आगे लेफ्ट साइड पे मुड़ना है कि राइट साइड पे मुड़ना है, नहीं, हम ऐसे पूछेंगे कि घर के बाहर जो गेट है उसमें लेफ्ट मुड़ना है कि राइट मुड़ना है। फिर एकदम से पूछ लेंगे कि अगर आप सुल्तानपुर पहुंचोगे, बस जो मिलेगी वो बस स्टॉप जो लेफ्ट साइड पे है कि राइट साइड पे है। आप समझ रहे हैं ना, इसे कहते हैं active learning. Sir active learning में क्या होता है कि हम डायरेक्ट ऐसे ऊपर से नीचे तक नहीं पढ़ते हैं, पहले ये पढ़ेंगे, पहले ये पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे, फिर ये पढ़ेंगे। इससे आपका माइंड जो है ना एक कनेक्शन बनाएगा। आपके माइंड्स में न्यूरॉन्स होती हैं सर, वो न्यूरॉन्स जो है ना कनेक्शन बनाती हैं एक दूसरे के साथ जब हम उनको पढ़ते हैं, जब उनको किसी चीज़ को, किसी नई चीज़ को पढ़ते हैं या समझते हैं। और वो जब आप एक लाइन में पढ़ोगे ना सर, उसे कहेंगे हम रट्टा। और हमको सिर्फ यही सिखाया है, हम रट्टा नहीं करेंगे। ये जो प्रैक्टिस होगी ना, ये जो नोट मेकिंग की प्रैक्टिस होगी, एक्टिव लर्निंग की जो प्रैक्टिस होगी ना, ये मैं आपको करवाऊंगा।
इसमें हमारा सारा ध्यान जाएगा। आप सभी ने नोट्स बनाए होंगे, पहले से भी किसने नोट्स बनाएंगे, नहीं बनाए होंगे तो मैं बताऊंगा, और मैं बताऊंगा कि आपको फ्री रिसोर्सेज से ही नोट्स कैसे बनाना है। One of the best teacher जो है ना सर आज के टाइम पे यूट्यूब पे अवेलेबल है, one of the best teacher, उनकी एक एक वीडियोस को चूज करके मैं आपको बताऊंगा। यहाँ से सिर्फ ट्वेंटी मिनट पढ़ो, यहाँ से सिर्फ थर्टी मिनट पढ़ो, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं है। बाकी मैं आपको टेस्ट में करवाता हूँ, क्लास डिस्कशन में करवाता हूँ, दैट्स इट। उससे आपका टाइम बचेगा, मेरा टाइम बचेगा, और साथ में जो टाइम मेरा बचेगा ना वो इसलिए बचेगा क्योंकि मैं फिर आपसे डिस्कस करूंगा। आपसे पहली चीज़ ये डिस्कस करूंगा कि एक्टिव लर्निंग कैसे करते हैं, किसी चीज़ को याद कैसे रखते हैं। सर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, और याद होती है आपको एक्टिव लर्निंग से। मैं ये बताऊंगा आपको कि आप एक्टिव लर्निंग कैसे कर सकते हो, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, इस चीज़ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको नोट्स कैसे बनाने हैं। दूसरा मैं आपको बताऊंगा कि आपको शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने हैं, जो मैंने अभी डिस्कस किया ना, एक पेज को तीन वर्ड में, एक पेज को तीन वर्ड में कन्वर्ट करना, ये मैं आपको बताऊंगा, ये प्रैक्टिस मैं करवाऊंगा। और सबसे ज़्यादा अगर मैं किसी चीज़ पे एम्फेसिस करूंगा ना तो वो ये है। इसीलिए मैंने कोर्स का प्राइस कम रखा, इसलिए मैंने कहा कि जो मेहनत नहीं करेगा मैं खुद उसके पैसे वापस करूंगा और बोलूंगा प्लीज़ हमारा और आपका रिश्ता यहीं तक, right. This is not like a coaching institute जहाँ पे आपने पैसे दे दिया, आप पढ़ रहे हैं, कोई आपकी सुन नहीं रहा है, कोई आपको बता नहीं रहा है कि याद कैसे करना है। मेन इंपॉर्टेंट तो ये चीज़ है ना कि आपको at the end of the day याद रहे। ये जो याद है, यही चीज़, यही चीज़ मैं आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा। हमारा सेवेंटी परसेंट ऑफ टाइम इसी चीज़ में जाएगा, जो हमारा, जो हम ये कोर्स लॉन्च कर रहे हैं ना, इसी चीज़ में जाएगा कि याद कैसे रखना है, सोर्सेज हैं, उसका यूज़ कैसे करना है, समझना कैसे है, वो एक अलग चीज़ है, वो ईजी है, बहुत ईजी है। One of the best teacher है जैसे खान सर, उनसे अच्छी मुझे नहीं लगता कोई इकॉनमी पढ़ा सकता है, राइट, मैं खुद बोल रहा हूँ, राइट। लेकिन अगर खान सर पढ़ा सकते हैं तो उस चीज़ को याद रखना, उस चीज़ को टेस्ट में कन्वर्ट करना, राइट, उस चीज़ को टेस्ट में कन्वर्ट करना, फिर उस टेस्ट को एनालाइज करना, फिर उस टेस्ट में देखना कि हमने गलतियां क्या की हैं, ये चीज़, ये जो एक्स्ट्रा चीज़ है ना, ये हम आपको करवाएंगे इसमें। और मैं फिर से बोल रहा हूँ, हम सिर्फ उनको करवाएंगे जो कि करना चाहते हैं। जो नहीं करना चाहते ना, जिन्होंने कोर्स ले लिया और सोच रहे हैं कि नहीं नहीं साथ रहेंगे, हम औरों को देखेंगे कि और पढ़ रहे हैं, मैं आपको औरों को भी देखने नहीं दूंगा। जो पढ़ रहा है ना वो कैसे पढ़ रहा है, मैं आपको ग्रुप से निकालूंगा और आपके पैसे वापस दूंगा, और चाहे तो आप आके हमारे ऑफिस में चाय पी के जाइएगा, दैट्स इट। ये मैं फिर से कह देता हूँ, this is not a coaching program. ये कोचिंग प्रोग्राम बिल्कुल भी नहीं है जो कि आपको हज़ारों रुपए फीस लेके आपको पे करे, राइट। हमको पता है जिस प्लेटफॉर्म पे हम पढ़ा रहे हैं उस प्लेटफॉर्म पे ऐप को आप जानते हैं, एक ऐप को मेंटेन करना भी बहुत बड़ी हेडेक है, राइट। एक स्टूडेंट को मेंटेन करने के लिए सिक्सटी टू सेवेंटी रुपीज़ अगर खर्चा आ रहा है, राइट, हमारा कोर्स है टू सेवेंटी एट का, खर्चा आ रहा है, इसमें जीएसटी लग लगेगा। उसके बाद, इसके बाद जो हम पीडीएफ बनाएंगे, जो टेस्ट आपको देंगे, उस टेस्ट के लिए भी हम यहीं से पैसा निकालेंगे, राइट। और ज़्यादा से ज़्यादा ना, this program is all about guidance और गुडविल। बस मैं ये कहना चाहूँगा, इसके ऊपर सारा प्रोग्राम है कि गुडविल हम कर रहे हैं यहाँ पे, इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमको एक कम्युनिटी मिले। मैं इस बात पे ना बार बार एम्फेसाइज करूंगा, हमको ऐसे लोग चाहिए जो कि लाइक माइंडेड लोग हों, चंबा के हों, बाहर के हों, कहीं के भी हों, लाइक माइंडेड लोग हों जो कि एक साथ एक जगह पे आएँ और वो डिस्कस करें। मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, मैं यहाँ पे ना ग्रुप सेग्रीगेशन करूँगा। जैसे जो स्लो लर्नर है ना, स्लो लर्नर है ना, उसके लिए हम एक्स्ट्रा टाइम देंगे, ठीक है, एक्स्ट्रा से इनको एफर्ट देंगे कि इन स्लो लर्नर को पेस लर्नर के साथ कैसे लाया जाए। लेकिन एक बात ध्यान रखना आप, जब आप स्लो लर्नर से पेस लर्नर में आओगे ना, तो आपका हम ग्रुप चेंज करेंगे। हमें लगा कि आप जो है अब कहीं ना कहीं जो पेस लर्नर हैं उनके साथ कम्पीट कर रहे हैं, हम इस ग्रुप को चेंज करेंगे और यहाँ लाएंगे आपको, ठीक है। यहाँ है आप स्लो लर्नर, हम उसको पेस लर्नर में लाएंगे। हमको लगा कि आपकी जो आप स्लो हैं, ऐसा नहीं कि आपने पढ़ना छोड़ दिया, अगर आपने पढ़ना छोड़ दिया तब तो हम वैसे ही ग्रुप से निकालेंगे आपको। लेकिन अगर आप स्लो लर्नर हैं, बहुत मतलब कम धीरे धीरे समझते हैं चीज़ों को, तो फिर से हम हो सकता है आपको यहाँ से यहाँ लाएं। लेकिन मेरी बात हमेशा ध्यान रखना, आपने डीमोटिवेट नहीं होना है जब मैं आपको पेस लर्नर से स्लो लर्नर में लाऊंगा। आपने उसको चुनौती की तरह लेना है कि अब मैं फिर से पेस लर्नर बनूंगा। और ये दो ग्रुप्स होंगे, इसके बारे में मैं पहले ही आपको बता दूं, मैं आपको धोखे में नहीं रखना चाहूँगा। ये दो ग्रुप्स होंगे, ये दो ग्रुप्स इसलिए हैं क्योंकि हम यहाँ पे इस स्लो लर्नर को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना चाहते हैं, राइट। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ हम करेंगे शॉर्ट नोट्स। इसके बारे में मैंने डिस्कस कर दी, हैंडी होंगे, कंसाइज होंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपके टोटल नोट्स अगर 700 पेजेस के बनते हैं ना, ऐसे मैं कोशिश करूँगा इससे कम रहे, इन 700 पेजेस को हम 40 पेजेस में कन्वर्ट करेंगे। सर इन 40 पेजेस को ही हम कहते हैं शॉर्ट नोट्स। आप मेरे को एक बात बताओ, क्या ये 40 पेजेस, क्या ये 40 पेजेस एग्जाम से एक रात पहले रिवाइज करना इजी है? मुझे खुद बताओ। बस यही क्विक Revision है, इस क्विक Revision को हम ला रहे हैं, इस क्विक Revision को हम करेंगे, राइट। थर्ड है memory techniques and long term retention. जो मैंने आपको एक्टिव लर्निंग की बात की ना, ये एक्टिव लर्निंग मैं आपको सिखाऊंगा ताकि आपको सिर्फ SSC GD ही नहीं, बाकी जो भी एग्जाम आप निकालो ना, देखो यार कल को अगर आप SSC GD भी हो जाते हैं ना, वहां रुको मत, ठीक है। Life is all about survival. आप बढ़ वहां से बढ़ो, उससे आगे बढ़ो। और जब हमको ये कम्युनिटी मिलेगी ना, ये कम्युनिटी मिलेगी जो SSC GD निकालेगी ना, हम चाहेंगे कि हम इस कम्युनिटी को आगे पहुंचाएं। क्यों नहीं फिर आप सिविल सर्विस में एंटर करो। Civil service is one of the prestigious job, right. इस इस कंट्री में सबसे प्रेस्टीजियस जॉब है सिविल सर्विस। और क्यों नहीं, अगर आपको लगता है आप SSC GD आपका निकल गया, वहां पे क्यों रुकना है, ठीक है, निकल गया, एक्सपीरियंस आपके पास, फिजिकल एक स्ट्रेंथ होगी, मेंटल स्ट्रेंथ होगी, और फिजिकल स्ट्रेंथ और मेंटल स्ट्रेंथ लेकर अगर आप सिविल सर्विस में, आईपीएस की जॉब में, आप किसी भी जॉब में एंट्री करते हो, आप सोचो आप बाकियों से कितना परफेक्ट रहोगे। आपका एक आर्मी एटीट्यूड होगा, मेंटल एटीट्यूड आपका कितना स्ट्रांग होगा।
राइट। तो रुकना नहीं है। इसीलिए मैं बार बार एम्फेसाइज कर रहा हूं कि हम बिल्ड कर रहे हैं कम्युनिटी, और इस कम्युनिटी को एग्जाम तक नहीं, एग्जाम के साथ आगे भी हम बढ़ाएंगे। अब आप पूछोगे कि सर कम्युनिटी बिल्ड करके आपको क्या मिलेगा? First thing, satisfaction. सेटिस्फेक्शन इसीलिए मिलेगी क्योंकि मैंने देखा है बहुत से हार्ड वर्किंग बच्चे हैं जो कि इस देश के आईपीएस और आईएएस ऑफिसर भी बन सकते हैं, राइट, लेकिन उनके पास गाइडेंस नहीं है, उनको कोई बताने वाला नहीं है कि कब कौन सा टेस्ट देना है, कैसे रिवाइज करना है, किस तरह से कौन सी चीज़ों को छोड़ना है, कौन सा पढ़ना है। हर एक चीज़ तो पढ़नी नहीं है ना, राइट, हर एक चीज़ पढ़नी नहीं है। इन सब चीज़ों को जो डिसाइड करेगा ना सर, वो ऐसे बच्चे मैंने देखे, और मैं हमेशा चाहता हूँ कि ऐसे बच्चों को ही मैं सपोर्ट करूँ, ऐसे बच्चों को ही मैं इम्प्रूव करने की कोशिश करूँ। और यही एक कंसेप्ट है जिसका नाम मैंने कहा कि we are going to build a community. ये कम्युनिटी एग्जाम नहीं निकालेगी। इवन जब आप कल को एग्जाम निकालोगे ना सर, ठीक है, हम कुछ आपको टू सेवेंटी एट जो हमने एक प्राइस रखा है, इसके बाद भी हम एक्स्ट्रा आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड करवाएंगे और आपको खुद लगेगा। इसकी जो गुरु दक्षिणा होगी ना सर, वो गुरु दक्षिणा मैं आपसे ऐसे लूंगा कि मैं कहूंगा कि आपको और बच्चों को सपोर्ट करना है, और बच्चों को उस पोजीशन पे लाना है जहां आप पहुंचे हो, आपको भूलना नहीं है। और यही मेरी गुरु दक्षिणा होगी, यही मैं आपसे लूंगा और कुछ भी लेने वाला नहीं, ठीक है। तो आई होप आप इस कम्युनिटी बिल्डिंग को समझ गए होंगे, आ, किस तरह से Memory Techniques की मैं बात कर रहा हूँ उसे आप समझ गए होंगे। Full-Length Test, हर एक सब्जेक्ट का आपका ऐप में Full-Length Test होगा, उस टेस्ट को एनालाइज किया जाएगा, उसके नोट्स बनाए जाएंगे, उसके शॉर्ट नोट्स बनाए जाएंगे, बिल्कुल शॉर्ट नोट्स, छोटे टाइम में, बिल्कुल कम टाइम में। लाइव बैठेंगे, मैं बोलूंगा ये लिखो वो लिखो, खत्म करो, इस चैप्टर को खत्म करो, इस सब्जेक्ट को खत्म करो, इस तरह से हम करेंगे सर। ये Full-Length Test जो होगा ना आपका, ये आपका ऐप में होगा, हर एक सब्जेक्ट का होगा, उसी हिसाब से करेंगे। देखो ₹278 में ना जो हम आपको कोर्स दे रहे हैं ना, देखो जो हम ऐप पे जो एक टेस्ट लगाते हैं ना, अब कोई टेस्ट अगर आप लगाओ ना तो वो आपसे हैंडलिंग कॉस्ट लेता है कि उस टेस्ट को वहाँ लगाने के लिए क्या कॉस्ट है, और वो हैंडलिंग कॉस्ट लेता है वन रुपीज़। तो सर ये वन रुपीज़ जो होगा ना, ये इसमें ऐड नहीं होगा, ये वन रुपीज़ जाएगा उन कंपनी के पास जो कि इस, इस ऐप को कंट्रोल कर रहे हैं, आप समझ रहे हो। वन या टू रुपीज़ होगा। मैं कोशिश करूंगा कि इससे दो रुपये से ज़्यादा ना हो, मैं इस चीज़ की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इसका मतलब जो आपका ये Full-Length Test होगा महीने में आपका मे बी दो से तीन बार हो, तो आप ऐसा करके रख लो कि ₹278 में आप छः महीने का तीन रुपये खर्चा रख लो, सॉरी एक महीने का तीन रुपये खर्चा रख लो, और यही कोई बीस पच्चीस रुपये के आपके Full-Length Test हो जाएंगे। और सर ये बीस पच्चीस रुपये हम नहीं रख रहे हैं, मैं आपको बता दूं जो ऐप हम कंट्रोल कर रहे हैं ना, उसमें जो उस ऐप को हैंडल करता है, जैसे आप टेस्ट करोगे वहाँ पे क्लिक करोगे कि पहले का वन, दूसरे का बी और सी, जिस तरह से क्लिक करोगे ना, ये बस उसकी फीस है। तो इसको प्लीज़ आप, मैं अभी आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको ऐसा ना लगे कि सर आपने तो बोला था कि टेस्ट फ्री होंगे और आपने टेस्ट को फिर और पैसे देकर इसमें इंक्लूड किया। दो तीन रुपये इससे ज़्यादा हम टेस्ट नहीं रखेंगे, यही टेस्ट होंगे, ठीक है। तो यही मुझे लगता है इसमें आप चाहें तो फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ प्लीज़ आप इसमें ऐड कर लो, और ये फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ हमारे पास नहीं आएंगे।
ये जाएंगे ऐप के पास। और इस ₹278 में ना सर हमारे पास सिर्फ और सिर्फ बच रहा है यहाँ पे 60 रुपये एक बच्चे से, सिर्फ 60 रुपये बच रहा है। <clears throat> जब आप कोर्स लोगे ना, मैं आपको टाइम के टाइम बताऊंगा, उस ऐप की स्टेटमेंट बताऊंगा कि ऐप ने कितना हमसे पैसे चार्ज किए हैं और कितना आपको दे रहे हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ और सिर्फ 60 रुपये यहाँ पे बच रहा है, ये मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको लगा ना सर हमारे साथ धोखा हुआ है, आपने कहा था 60 नहीं, आप तो यहाँ पे कमा रहे हो 100 रुपये, तब भी आप फीस ले सकते हो सर अपनी, ठीक है। जितना टाइम बचा होगा ना आपका, उसकी फीस आप लो और वापिस आप आ सकते हो। जैसे आपको लगा ना कि नहीं बस मज़ा नहीं आ रहा है, मैं आपको खुद कहूँगा कि निकलो, कुछ नया ढूंढो, नहीं मज़ा आ रहा है बस नया ढूंढो, कुछ नया ढूंढो, कुछ नया ट्राई करो, वहाँ पे शायद आपको मज़ा आए। तो I hope आप Full-Length Test समझ गए होंगे। इसको मुझे लगता है पूरे कोर्स में आपके 40 से 50 रुपये का ये आपको पड़ेगा, जो कि हमारे पास नहीं जाएगा। आप जैसे ही टेस्ट लोगे आपके पास एक स्टेटमेंट देंगे हम, उस स्टेटमेंट में खुद लिखा होगा हैंडलिंग कॉस्ट। आपको पता है अगर हम 1 रुपये भी काटेंगे ना उस पर भी जीएसटी लगेगा। कोई भी चीज़ आपको पता है ऑनलाइन आजकल हर एक चीज़ हमको पे करनी पड़ती है, तो हम हर एक स्टेटमेंट आपको देंगे कि सर आपने जो अभी पे किया ना उसका हमने ये जीएसटी काटा है, उसका ये सब कुछ कटा है, आप खुद आपको पता लगेगा। आप उस, उस लिंक को लेना और आपको आप चाहें तो उसको कहीं भी जाके चेक कर सकते हैं कि या, अ, इस तरह की, अ, क्या जो भी ऐप वगैरह यूज़ होते हैं उसमें कितने चार्जेस लगते हैं, कितने पैसे लगते हैं, आप किसी से भी पूछ सकते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया। जो देखो ट्रांसपेरेंसी जो है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट है, बच्चों के सामने चीज़ रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक बच्चे से हम 60 रुपये कमा रहे हैं ना, तो ये 60 रुपये की वो Discussion होंगी, एक्टिव लर्निंग की लाइव Discussion होंगी, ये होंगी, ये इसलिए होंगी ताकि हम सिर्फ सर्वाइव कर सकें और हम उस सर्वाइवल से निकालें एक कम्युनिटी, बस और कुछ नहीं। मैंने आप, आप, आप में से बहुत से लोगों ने देखा होगा जब आप, अ, एग्ज़ाम, सॉरी जो भी कोर्सेज आप देखते हो वहाँ पे आपको सिर्फ वीडियो मिलती है, पढ़ो, नोट्स बनाओ और जाओ। ये प्रोग्राम वीडियो के रिलेटेड तो है ही नहीं। वीडियो तो हम वैसे भी फ्री की यूज़ करने वाले हैं ज़्यादातर, क्योंकि मुझे पता है, मुझे पता है कि कोई अगर जैसे फॉर एग्जांपल फंडामेंटल राइट है, मुझे पता है मैं खान सर से बेहतर नहीं पढ़ा सकता हूँ, मे बी मैं सिविल सर्विस वालों को पढ़ा सकता हूँ क्योंकि उसमें डिटेल में पढ़ाना पड़ता है, लेकिन मुझे लगता है कि कांस्टेबल बैच हो गया, SSC GD हो गया, या फिर आपका पटवारी हो गया, मुझे लगता है कि खान सर ने जो पढ़ाया है वो बेस्ट है। तो क्यों ना मैं आपको कहूँ कि खान सर की 4 वीडियो आप यहाँ से फॉलो करो, और मैं कहूँ कि बाकी वीडियो जो है आप राकेश सर की फॉलो करो, फिर मैं कहूँ कि बाकी जो वीडियो आप रविंदर सर की फॉलो करो, क्योंकि मैंने उनको देखा है वो डिमांड पूरी कर रहे हैं एग्जाम की। एक टीचर परफेक्ट नहीं होता है, लेकिन एक टीचर के पास कुछ खूबी होती है जो कि उस खूबी को हम यूज़ करेंगे और यही आपको बताएंगे। तो this program is not about the video और anything, this program is about analysis. हम एनालाइज करेंगे, हम आपको टेस्ट देंगे, टेस्ट को एनालाइज करेंगे, उस टेस्ट के बाद एक्टिव लर्निंग कराएंगे। मैं बार बार कह रहा हूँ, एक्टिव लर्निंग कराएंगे, शॉर्ट नोट्स बनाएंगे, आपके नोट्स बनाएंगे, नोट्स को अंडरलाइन करवाएंगे, अंडरलाइन करने के बाद आपको गाइड करेंगे। हम आपको बाद में फिजिकली भी आपको बताएंगे कि किस तरह से आपने जाना है। देखो फिजिकली हम ग्राउंड में तो नहीं रह सकते हैं, लेकिन आपको टेक्निक्स बता सकते हैं कि किस तरह से आपको अपना मेटाबॉलिज्म कंट्रोल करना है, किस तरह से आपको फिजिकल टेस्ट कंट्रोल करना, जो भी फिजिकल टेस्ट है उसको पार करना है, हेल्थ के रिलेटेड इशू है तो उनको कैसे पूरा करना है, ठीक है, ठीक है। और इसी के साथ हर एक टेस्ट के बाद ना, हर एक टेस्ट के बाद आपका होगा एनालिसिस। एनालिसिस में हम ये बताएंगे कि सर इस टेस्ट में आपने अगर एग्जाम में जो मैंने आपको ट्वेंटी क्वेश्चन बताया ना, अगर ये आते हैं तो इनको कैसे करना है। देखो सिक्सटी और ट्वेंटी जो है ना, जो मैंने दो बताए थे ना आपको, एक था सिक्सटी, एक था ट्वेंटी, एक था ट्वेंटी। ये करना ईजी है। ये करने के लिए आपको करंट अफेयर का नॉलेज चाहिए। ये है जो कट ऑफ निकालेगा आपकी, आपकी नहीं बहुत सारे लोगों की जो कि ज़िंदगी भर पढ़ रहे हैं। इस चीज़ पे हम फोकस करेंगे, इस चीज़ पे हम फोकस करेंगे कि इस चीज़ को कैसे, कैसे इस चीज़ को कट किया जाए, यहाँ से कैसे पाँच नंबर तो कम से कम निकाला जाए। लोग इनको पूरा पूरा छोड़ते हैं, हम छोड़ेंगे नहीं, पाँच नंबर तो निकाल के लेके जाएंगे, ठीक है। आई होप ये आपको समझ आ गया होगा। <clears throat> I am sorry, मेरा गला थोड़ा सा जरा लूज बैठा है सुबह का, I don't know क्या रीज़न है, मुझे लगता है मौसम चेंज हो रहा है तभी। Okay, what not to study, this is the most important thing. एक नोट्स है, इतना बड़ा बड़ा लिखा है, आपसे लिखाएंगे हम, ऐसे नहीं है आपसे ही लिखाएंगे। फिर हम आपको बोलेंगे कि अब इन चीज़ों को आपको नहीं पढ़ना है। फॉर एग्जांपल जैसे ये लिखाया मैंने, मैं बोलूँगा कि ये नहीं पढ़ना और ये नहीं पढ़ना है। फिर आप बोलोगे सर ये लिखाया क्यों? ये लिखाया इसलिए ताकि आपका कंसेप्ट बिल्ड हो सके। जैसे एक घर बनता है ना, एक घर बनता है उसकी फाउंडेशन बनती है पहले। जैसे अगर ये घर है इसकी फाउंडेशन बनती है। आप बोलोगे कि फाउंडेशन बनाने की क्या ज़रूरत है, पहले घर ही बना लेते हैं, घर ही तो दिखेगा, घर कोई कलर कर लेंगे। लेकिन सर फाउंडेशन जरूरी है। लेकिन फाउंडेशन दिखती नहीं है ना, है ना, फाउंडेशन ज़मीन के अंदर होती है। उसी तरह से ये जो पार्ट है ये दिखते नहीं है, इसका मतलब ये एग्जाम में नहीं आएंगे, लेकिन ये समझना जरूरी है। अगर ये समझोगे तभी आप घर बना पाओगे, और ये फाउंडेशन है। एग्जाम में भले ही ये ना आए, लेकिन आपको टॉपिक समझ नहीं आएगा अगर आप इस पार्ट को नहीं पढ़ोगे। तो आपको जब मैं नोट्स दूंगा ना, आपने दिल से भगवान श्री राम का नाम लेके, जो भी आप अल्लाह, ईसा मसीह, उनका नाम लेके आपने नोट्स बनाने, अच्छे से नोट्स बनाने हैं। फिर मैं आपको कहूँगा कि ये नोट्स सिर्फ इसलिए थे ताकि आपकी फाउंडेशन बिल्ड हो सके। अब आपकी फाउंडेशन बिल्ड हो गई है, पेपर में फाउंडेशन नहीं आएगी, घर में जैसे फाउंडेशन नहीं दिखती है, पेपर में भी फाउंडेशन नहीं दिखेगी। अब आपको इस पर फोकस करना है क्योंकि पेपर में ये आएगा, और जो पेपर में आएगा वो मैं आपको अंडरलाइन करवाऊंगा, और उस अंडरलाइन कराने के बाद उसकी मैं ट्रिक बताऊंगा। जैसे यहाँ पे लिखा है सुप्रीम कोर्ट को 65 की एज में सुप्रीम कोर्ट के जज को रिटायर किया जाता है। मैं बोलूंगा सुप्रीम कोर्ट 65 रिटायर, खत्म। ये बस खत्म होना चाहिए, तीन वर्ड में खत्म। और तीन वर्ड में आपको ऐसे क्लिक करेगा कि क्या बात हो रही है, समझ गए। Revision स्ट्रेटेजी मैंने पहले ही डिस्कस कर दिया है, जो भी Revision स्ट्रेटेजी होगी पूरी आपको बताऊंगा कैसे रिवाइज करना है। मेन फोकस होगा एक्टिव लर्निंग का। एक चीज़ को दस बार करेंगे, बारह बार करेंगे, पंद्रह बार करेंगे। देखो इस एग्जाम में क्या है ना, बच्चे क्या करते हैं, यूट्यूब पे जाते हैं, वीडियो देखते हैं, वीडियो देखेंगे, राइट, यूट्यूब पे जाएंगे, वीडियो देखेंगे, उसके बाद नोट्स बना लेंगे और उनको लगता है हमारी तैयारी होगी। ये तैयारी है ट्वेंटी परसेंट। अगर आप यहाँ पे हो ना सर, प्लीज़ आंखें खोलो, आप यहाँ पे सिर्फ ट्वेंटी परसेंट पे हो। बाद की जो तैयारी है वो इसके बाद शुरू होती है, और वो है टेस्ट, Revision और एक्टिव लर्निंग जिसकी मैंने बात की।
Revision strategy आपका 60% होना चाहिए किसी पार्ट का। मैं देख रहा हूँ बच्चे क्या करते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ लिया लूसेंट से, फिर वीडियो भी देख ली, फिर इधर उधर से हर जगह से कर रहे हैं। अगर मैं बोलूँ एक नोट्स हो जिसमें लूसेंट भी ऐड हो, जिसमें वीडियो भी ऐड हो, जिसमें टेस्ट के टेस्ट के जो नए क्वेश्चंस आए हैं वो भी ऐड हो, तो आप इधर उधर भटकोगे? बिल्कुल नहीं भटकोगे। और ये जो आपके सर, ये जो आपके पास शीट होगी ना, इस शीट से आप किसी भी एग्जाम देने निकल जाओ, मैं बोलूँगा कि जनरल नॉलेज जीके का सारा आपका वहीं से कवर होगा, right. Student evaluation and personalise pace, इसके बारे में बात कर दी मैंने, slow learner and fast learner, तो आप चेंज कर सकते हैं, मे बी कोई फास्ट में वो स्लो में जा सकता है, स्लो वाला फास्ट में जा सकता है। ये सिर्फ आपके लिए किया जाएगा ताकि आप कंपटीशन को फाइट करो, ठीक है। तो जिस तरह से इंडिविजुअल की नीड्स होंगी हम उसी तरह से स्पीड को कंटिन्यू रखेंगे। टेस्ट सीरीज़ के लिए आपको मैं कहूँगा, अगर आप देखो महीने में एक बार अगर आप अगर हमारे यहाँ पे Sivana academy में आ सकते हो, प्लीज़ आओ, उस एनवायरनमेंट को महसूस करो जब आप खुद एग्ज़ाम में बैठते हो। हम बोलते हैं ना कि बच्चा बढ़ा दे एग्ज़ाम है ना, थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाएगा। हम क्यों बोलते हैं एक्सपीरियंस के लिए एग्ज़ाम सेंटर में जाओ, तुम एक बार वहाँ आओ, कोचिंग सेंटर आओ, वहाँ पे हम आपको पूरा का पूरा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करेंगे, ओ एम आर शीट देंगे, साइलेंस होगी, पानी आपको दिया जाएगा, आपको चेयर्स में बिठाया जाएगा। हर एक जिस तरह से वहाँ पे एक स्ट्रिक्ट खड़ूस टीचर होता है ना, हम भी एक स्ट्रिक्ट खड़ूस टीचर लाएंगे आपको, जो कि आपको बोलेगा कि साइलेंस, बात नहीं करनी है, है उठा के बाहर फेंक देंगे। तो इस इस तरह का जो इस तरह का जो देखिए मैं I am just joking about it, but या मैं करूँगा इस इस बारे में, स्ट्रिक्टनेस के बारे में मैं करूँगा। तो जो उस तरह से एक माहौल बनाएंगे हम, उस माहौल को रेप्लिकेट करेंगे। मैं कहूँगा प्लीज़ एग्ज़ाम कोचिंग सेंटर आओ, टेस्ट सीरीज़ दो, Full-Length Test होगा उसमें आपका, ठीक है। उसमें भी हम आपकी से प्रिंटिंग कॉस्ट चार्ज करेंगे। प्रिंटिंग कॉस्ट का मतलब है कि जो भी आपका लगेगा, जैसे अगर मान लो आपके दस रुपये के पेजेस बन रहे हैं तो बस वो दस रुपये ही चार्ज करेंगे हम, ठीक है। और वो भी उसका अगर आपको बिल चाहिए होगा तो हम बिल भी दे देंगे कि कितनी कॉस्ट लग रही है। आपको पता है अगर चालीस पचास आप पेज प्रिंट करते हो तो दस पंद्रह रुपये तो नहीं लगते हैं, ये आपको भी पता है, राइट। तो हम इसको भी कॉस्ट एफिशिएंट करने की बात कर रहे हैं। दस बीस रुपये में ये Full-Length Test हम कोचिंग सेंटर में प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। तो ये भी आपका रहेगा। ये ऑप्शनल है, ये वैसे भी आपको जो टेस्ट होगा ना Full-Length Test, ये आपको ऐप पे भी मिल जाएगा, आप वहाँ पे भी फ्रीली इसको अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन मैं आपको क्यों कह रहा हूँ कि आप एग्ज़ाम उधर आओ, अपना कोचिंग सेंटर आओ, क्योंकि आप बार बार चीज़ों को एक्सपीरियंस करोगे ना तो आप at the end of the day जब एग्ज़ाम में बैठोगे ना तो आपको ना वो एक एक पेन सी महसूस नहीं होगी कि यार मैं कहीं आ तो नहीं गया, बहुत सारे बच्चे हैं यहाँ पे, कंपटीशन निकाल पाऊंगा नहीं। बार बार आप उस चीज़ को करोगे ना तो आपको डर नहीं लगेगा। जैसे जब आप ड्राइविंग करते हो ना, पहली बार आपको डर लगता है कि कहीं ठोक ना दूँ, एकदम ब्रेक तो ना मार दूँ, गिर ना जाऊँ, किसी किसी को लग ना जाए या मुझे लग ना जाए। लेकिन जब आप एक बार सीख जाते हो ना तो आप आपको पता नहीं होता कब आप घर से निकले और कब आप ऑफिस पहुंच रहे हो अपने। सबकॉन्शियसली आप कर रहे हो। ये जो सबकॉन्शियस है, ये जो माइंड के लेवल की बात है ना, इस चीज़ को हम फोकस करेंगे, दैट्स इट। ये चीज़ फोकस करेंगे टेस्ट सीरीज के थ्रू कि आपका एक माइंड बने कि जब आप एग्जाम में आओ ना, आप बोलो कि जनाब मैंने लगाए हैं सात हज़ार एमसीक्यू।
जनरल नॉलेज के और बाकी मैथ और रीजनिंग के, राइट। मैंने की है दस बार रिवीजन, मैंने सर के साथ रात रात भर उठ के की है रिवीजन, मुझे डरने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आजकल राहुल गांधी बोलते हैं ना कि डरना नहीं है, घबराओ मत, बस वो डरने की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान भी बोलते हैं पाकिस्तान के कि सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। तो यहाँ पे भी आपका जो ये डर है ना, ये आपका जब आप विजिट करोगे ना कोचिंग सेंटर को, तब ये ख़त्म होगा, ऐसे ख़त्म नहीं होने वाला है। मैं अपने एग्ज़ाम का एक एक्सपीरियंस बताता हूँ। एक बार एग्ज़ाम देने दिया गया था, it was for the UPSC exam. मैं गया और पहली बार मैंने अच्छा पढ़ा था, मुझे अभी भी पता है मैंने बहुत अच्छा पढ़ा था। मैं गया, मैंने देखे वहाँ पे ऐसे ऐसे बच्चे थे जो कि शो ऑफ कर रहे थे कि भाई हमको तो बड़ा आता है, ऐसा आता है, वैसा आता है। और लिटरली ना वो मुझे बाद में कभी दिखे नहीं, वो बस वहीं पे दिखे, उसके बाद कहीं नहीं दिखे, किसी भी स्टेज में नहीं दिखे। तो इसका मतलब क्या है कि आपको ना हर एक हवाबाजी वाला लड़का या लड़की वहाँ पे दिखेंगी, <clears throat> सॉरी, जो कि आपको कहेंगे कि हमको तो बड़ा आता है। लेकिन जब आपका कॉन्फिडेंस एकदम एग्जाम में बैठेगा ना, तब आपको याद आएंगे सात हज़ार एमसीक्यू, आपको याद आएंगी रात रात भर जो मैं आपके साथ रातें बिताऊंगा, जो जिस तरह से टेस्ट के थ्रू एनालिसिस करूंगा, आपको बताऊंगा, Personalized Guidance दूंगा। ये जब आप देखोगे ना, आप बोलोगे यार तू जो मर्जी बोल ले, मैंने इतने सारे एमसीक्यू लगाए हैं, सात हज़ार में सत्रह भी फंस गए, बहुत है, ठीक है। <laughs> अगर आप प्रोबेबिलिटी देखोगे ना तब भी आपके फंसने वाले हैं, राइट। अनलेस एंड अदरवाइज जो ट्वेंटी क्वेश्चन है, इसकी मैं बार बार बात कर रहा था, सिक्सटी ट्वेंटी ट्वेंटी, इन ट्वेंटी क्वेश्चन का ऐसा है ना कि एग्जामिनर, मतलब मुझे नहीं पता कि भांग पी के लिखते हैं कि क्या लिखते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये इसलिए लिखते हैं ताकि आपका मोराल गिरे, आपका कॉन्फिडेंस गिरे। और वो क्वेश्चन कुछ भी हो सकते हैं सर, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको दूं, मैं बोलूं कि आपसे ही मैं क्वेश्चन पूछूं, ये एक one of the best teacher इसका एग्जांपल देते थे हमारे कोचिंग इंस्टीट्यूट में, वो कहते थे कि अगर एग्जामिनर को आपको सिलेक्ट करना है तो एग्जामिनर क्या पूछेगा कि जनाब, जैसे आपका नाम अरविंद है, अरविंद जी आपके मामा का नाम क्या है, आप अपने मामा का नाम बताओगे, ठीक है। लेकिन अगर एग्जामिनर ने ठान लिया ना कि आपको सिलेक्ट नहीं करना है, एग्जामिनर क्या पूछेगा, अरविंद मेरे मामा का नाम क्या है, ठीक है। और हो सकता है आपने उनके बारे में थोड़ा सर्च किया हो, वो बोलेगा कि सर आपके मामा का नाम जो है वो राजकुमार है। वो बोलेगा ठीक है, अब बताओ कि मेरे जो मामा थे उनके दादा का नाम क्या था। तो ये जो दस क्वेश्चन है ना, ये मामा दादा के क्वेश्चन है, लेकिन इसके भी हम पांच निकाल के ले जाएंगे सर, क्योंकि ये कट ऑफ डिसाइड कर रहे हैं। मैं देख रहा हूँ बच्चों की कट ऑफ इन क्वेश्चन से फंस रही है, तो यहाँ से हम पांच निकालेंगे, ठीक है। एंड में मैं कहूँगा थैंक यू, थैंक यू इसलिए क्योंकि आप यहाँ तक टिके, पहली बात। दूसरी बात, टू सेवेंटी एट रुपीज़ इसका मैं बता रहा हूँ प्राइस, ठीक है। ये प्राइस आपको रिफंड किया जाएगा। रिफंड इसलिए नहीं किया जाएगा कि आपकी मर्जी है, वो तो ठीक है, इसलिए भी रिफंड किया जाएगा कि आप हार्डवर्क करना बंद कर दो। आप हमारे साथ जु-, जब जुड़े ना, उस कम्युनिटी में आप जुड़े ना, हमें लगा कि यार आप ऐसे ही मतलब जिंदगी आप इसलिए पैदा हुए हो क्योंकि धरती पे आपने एक भार सा क्रिएट करना है, एक वेट सा क्रिएट करना है। मैं आपसे सॉरी कहूँगा, आपको चाहे तो आपको घर छोड़ के आऊँगा अपनी बाइक पे, अपनी गाड़ी पे आपको घर छोड़ के आऊँगा, ये टू सेवेंटी एट रुपीज़ भी वापस दूंगा। या आप कहीं बाहर से तो आप कोचिंग में आओ, ये टू सेवेंटी एट रुपीज़ वापस लो, रिफंड लो और आप जा सकते हो। टू बी ऑनेस्ट मैं ये कहूँगा आपको।
प्लीज़ इस बात को हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। हम कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हैं, पैसे के पीछे नहीं है। ये रिफंड किए जाएंगे, आपकी चॉइस से भी रिफंड होंगे। और अगर आप हार्डवर्क नहीं करोगे बीच में, मुझे लगेगा कि कोई ऐसी ही है बस ग्रुप ज्वाइन कर लिया, 278 पे दे दिए, उसके बाद ना आ रहा है, ना सुन रहा है, ना कुछ कर रहा है, तब भी हम ये वापस करेंगे 101%, ठीक है। हम ये वापस करेंगे। आप कोचिंग में आओ, पैसे लीजिए, थैंक यू लेटर आपको देंगे और दैट्स इट। यही कहना चाहूँगा मैं। देखो शायद आपको मेरी कुछ बातें अटपटी लगें, ठीक है, लेकिन मैंने एक बात सीखी है आ, कलाम जी से। कलाम जी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड थे, अब्दुल कलाम जी वो स्ट्रेट फॉरवर्ड थे, हम्बल थे लेकिन स्ट्रेट फॉरवर्ड थे। उन्होंने कभी ऐसे इधर उधर की बातें नहीं की, घुमाई नहीं बातों को, बातों को स्ट्रेट रखा। अगर आप जो भी यूट्यूब पे उनकी वीडियो देखोगे ना, आप देखोगे ना उनकी बात में ना एक सच्चाई सी झलकती है। उनकी बात में हमेशा एक स्ट्रेट फॉरवर्डनेस सी रहती है कि ये सत्य है, ये गलत है। जैसे उस एक बार उनसे पूछा गया क्या था कि आप साइंटिस्ट हो और आप पॉलिटिक्स में आ गए, आप प्रेसिडेंट बन गए, आपको नहीं लगता ये पॉलिटिक्स आपको है ना साइंटिस्ट की कम्युनिटी से बाहर लेके जा रही है। उन्होंने बहुत हम्बल तरीके से उसका आंसर दिया कि बिल्कुल लेके जा रही है। और आपको पता है प्रेसिडेंट जी को ना उनको दोबारा से अपॉइंट करने के लिए बोला गया दोनों पार्टी के द्वारा, कांग्रेस और बीजेपी के द्वारा, कि सर आप दोबारा से प्रेसिडेंट बनो। उन्होंने रिजेक्ट किया। उन्होंने कहा कि मैं एक टीचर हूँ और मैं टीचर रहूंगा। इसे कहते हैं हम्बलनेस, इसे कहते हैं स्ट्रेट फॉरवर्डनेस। आपको प्रेसिडेंट का पद दिया जा रहा है, लेकिन आप बोलोगे कि मुझे लगता है कि मैं प्रेसिडेंट के पद के लिए आ गया, ठीक है मैंने एक्सपीरियंस कर लिया, लेकिन मैं टीचर हूँ और मैं टीचर ही रहूंगा। Sir this is straight forwardness. ये स्ट्रेट फॉरवर्डनेस मैंने अब्दुल कलाम जी से सीखी है। अगर आपको मेरी बात कोई अटपटी लगी हो तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मैं ऐसा ही हूँ। अगर आप परफॉर्म नहीं करोगे, मैं आपको मुंह पे बोलूँगा सर आप परफॉर्म नहीं कर रहे हो, रैदर देन कि मैं आपको एग्जाम के बाद बोलूँ कि कोई बात नहीं बच्चा होता रहता है, एग्जाम नहीं निकला ऐसा वैसा। अगर आप परफॉर्म नहीं करोगे, मैं आपको बोलूँगा सर आप परफॉर्म नहीं कर रहे हो। एक बार नहीं किया, दो बार नहीं किया, तीन बार नहीं किया, दस बार नहीं किया, मुझे लगा कि आप परफॉर्म नहीं कर रहे हो, अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, मैं आपके साथ टाइम इन्वेस्ट नहीं करूँगा। मैं चाहूँगा कि at the end of the day अगर मेरे पास पचास से साठ बच्चा बचता है ना सर, ये मोर देन इनफ है। पचास से दस भी बचते हैं ना, मोर देन इनफ है। मैं इन दस बच्चों की कम्युनिटी बनाऊंगा और इन दस बच्चों से बाकी बच्चों को मोटिवेट करूंगा। समझा बात? तो मैं चाहूँगा कि आप इन कैटेगरी में आओ, इस कम्युनिटी में आओ। आज से पहले आपका पास जो भी रहा हो, आपके एग्ज़ाम में कम नंबर आए, आप एग्ज़ाम में फेल हुए हो, देखो फेलियर तो हर जगह होते हैं, ठीक है, आप क्लास में फेल हुए हो, उसको छोड़ के आप मेरे पास आओ और बोलो कि मुझे बिल्कुल ज़ीरो से यहाँ तक पहुँचना है, और इस स्ट्रगल में मैं आप, आपकी हेल्प करूँगा, जितनी भी आपकी हेल्प की जा सकती है, टेस्ट के थ्रू, एक्टिव लर्निंग के थ्रू, एक्टिव सेशन के थ्रू, ठीक है। बाकी इस सेशन के लिए थैंक यू। आपको जो भी आ, सर आपको मैथ और रीजनिंग के बारे में सर आपको स्ट्रेटजी बताएंगे, और आपको जो भी डाउट है आप सर से क्लियर कर सकते हैं। आप कोचिंग इंस्टीट्यूट में आइए, वहाँ पे आके भी आप अपने जो डाउट है उनको क्लियर कर सकते हैं। और इसको हम जल्दी शुरू कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप चाहें तो इसको जल्दी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी आ, बाकी के लिए ऑल द बेस्ट। अगर आपको नहीं भी ज्वाइन करना है तब भी आप जो इसका फ्री वाला जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लो, वहाँ पे हम कम से कम आपको गाइडेंस तो दे ही देंगे कि किस तरह से आपको आगे बढ़ना है। अगर हम टेस्ट वगैरह वो नहीं कर पाएंगे, ठीक है, तो गाइडेंस तो आपको वैसे भी मिल जाएगी। तो प्लीज़ आप इस चीज़ को कंसीडर कीजिए अगर आपको लगता है। बाकी थैंक यू सो मच और अपना ध्यान रखिए, सबसे बड़ी बात है अपना ध्यान रखिए, ठीक है। ये टाइम बहुत क्रूशियल है, बहुत वल्नरेबल टाइम है सर एक्चुअली ना। ये जिस तरह से जॉब्स हैं, बहुत कम जॉब्स हैं, हम स्ट्रगल कर रहे हैं। हिमाचल में भी आपको पता है किस तरह से सुक्खू जी मतलब कभी कह रहे हैं जॉब्स आएंगी नहीं आएंगी। मैं जानता हूँ ये बहुत वल्नरेबल टाइम है। अभी सेंटर की SSC GD की जॉब निकली है, हर साल निकलती हैं, राइट। और इस तरह की अगर आपका एक मेंटल अप्रोच रही इसके लिए अच्छे से रही तो इस एग्ज़ाम को हम आराम से निकाल सकते हैं और पूरी की पूरी कोशिश करेंगे इसको निकालने के लिए, जो भी रिसोर्सेज हैं उन्हीं से, ठीक है। बाकी थैंक यू सो मच। इसके अलावा भी आपके पास कोई डाउट है प्लीज़ आप पूछिए, हम आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे। और उस चीज़ को प्लीज़ याद रखिए, अगर आप मेहनत नहीं करोगे हम आपका साथ नहीं दे पाएंगे। इसके लिए हम अभी सॉरी कहते हैं। मेहनत करो तभी इसको ज्वाइन करो, अदरवाइज़ आपको ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी thank you and thank you so much.
तो आपको सर ने ऑलरेडी काफ़ी डिटेलिंग में बातें बता दी हैं। जीके का सर ने ऑलरेडी कवर किया है। आपको मैं बताऊंगा कि मैथ्स के सेक्शन को कैसे डील करने वाले हैं और फर्दर रीजनिंग और English और Hindi को भी। तो जो हमारा मैथ्स का सेक्शन है इसमें हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस को डील करना है और हम करेंगे क्या इन ट्वेंटी क्वेश्चन, क्योंकि मैथ्स का जो इम्पैक्ट है इस एग्ज़ाम के ऊपर वो काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप मैथ मैथ्स में अगर आपको दिक्कत आई तो आपको इस एग्ज़ाम को निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हम मैथ्स में चलेंगे बेसिक्स से। ऐसे बच्चे जिनको अगर प्लस माइनस की भी दिक्कत है तो उनके भी जो इश्यूज़ हैं वो डील किए जाएंगे, उनको वहाँ से उठाया जाएगा ऊपर। और जो बच्चे ऑलरेडी थोड़ा सा एडवांस हो चुके हैं तो उनको लेफ़्ट ओवर फील ना हो कि जो है उनकी प्रिपरेशन काफ़ी स्लो चल रही है, तो उनको थोड़ा सा हो सकता है कि हम डिफरेंट एक उनके ग्रुप बनाकर उनको वहाँ फ़िल्टर कर देंगे। अब इसमें क्या रहेगा, जो बच्चे अभी बेसिक्स पे हैं और कुछ एडवांस पे हैं, बेसिक्स वाले इंप्रूव करते हैं तो हम इनको एडवांस वाले ग्रुप में शिफ्ट कर सकते हैं। और एडवांस वाले बच्चों को बीच में एक समस्या आई कि नहीं, उनको लग रहा है कि नहीं उनके अभी बेसिक्स में थोड़ी दिक्कत है, तो उनको बेसिक वाले ग्रुप में लाकर उनकी वो डाउट्स भी सॉल्व किए जाएंगे, उनको उसी ट्रैक पर वापस लाया जा सकता है जहां वो पहले थे। बहरहाल तो ये मैथ्स वाला सेक्शन की हम जब बात करते हैं तो हमने बेसिक्स चैप्टर पहले पकड़ने हैं, जैसे आपका नंबर सिस्टम है वो हम पहले करेंगे, राइट। इसके साथ साथ में जो नंबर सिस्टम बहुत सी चीज़ें आती हैं, स्क्वायर रूट्स कैसे निकालना है, इसमें सिंप्लीफिकेशंस आती हैं, क्यूब रूट कैसे निकालना है, एंड जो भी सारी ये बेसिक बेसिक है। एंड मेनली परसेंटेज चैप्टर हमें देखना है, परसेंटेज के साथ में रेशियो प्रोपोर्शन, ये सारा बेसिक है। तो हम यहाँ से जो है वो निकलेंगे। और ये हमारे अगर दो तीन चैप्टर ठीक हैं स्टार्टिंग वाले, तो आगे कोई भी चैप्टर हमें दिक्कत पैदा नहीं करेगा, राइट। तो ये मैथ्स का हमारा प्लान है, मैथ्स को कैसे डील करेंगे। अ, आपको फर्दर मैं एक और बात यहाँ बताना चाहूँगा, जैसे कि <clears throat> सॉरी, सो जैसे कि मैथ्स के बारे में ऑलरेडी कई तरह के मिसनोमा हैं कि मैथ्स को जो है वो जल्दी इम्प्रूव नहीं कर सकते हैं, कुछ ऐसा है वैसा है। हम क्या करेंगे, आपके लिए एक प्लेलिस्ट बनाएंगे और ये प्लेलिस्ट बेसिक टू एडवांस होगी और इस प्लेलिस्ट में हम आपको मटेरियल देंगे। वो मटेरियल जो ऑलरेडी फ्री में अवेलेबल है वो प्रोवाइड करेंगे एंड आपके डाउट को हम एड्रेस करेंगे। ये हमारा रोल रहेगा। यहाँ पे आपके डाउट्स को एड्रेस समय समय पर किया जाएगा, आपको हासिल किया जाएगा कि आप आगे बढ़ें। जहाँ आप अटकेंगे हम वहाँ पे आपको पुश करने आएंगे। तुम्हारा मेन रोल है पुश करने का आपको towards your destination. Now the thing is that, जैसे उदाहरण के तौर पे, जैसे मान लेते हैं कि आपको हमने कुछ मटेरियल दिया मॉक के लिए, कुछ मॉक टेस्ट के लिए आपको हमने मटेरियल दिया बनाकर, और वहाँ पे आपके टेन में से सपोज फाइव क्वेश्चन नहीं लग रहे हैं, राइट। तो उन फाइव क्वेश्चंस का हम बेसिक एनालिसिस करेंगे कि आप कहाँ अटक रहे हैं, उसके ऊपर फिर आपकी प्रोफाइलिंग क्रिएट की जाएगी कि आपको किन किन चैप्टर में दिक्कत आ रही है। तो उन चैप्टर की सेग्रीगेशन करके, उनको अलग करके हम जो हैं आपके जो कमज़ोर चीज़ें हैं मैथ्स के अंदर उसको एड्रेस करेंगे। तो इसके बाद हम मैथ्स वाले के बाद रीजनिंग पे आए। मैथ्स के मुकाबले जीडी में रीजनिंग कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करती है, क्वेश्चन उसके वैसे वैसे हैं, बट इसमें ऐसा रहेगा कि जो रीजनिंग है वो उसका हर चैप्टर, उसके हर चैप्टर अपने आप में इंडिविजुअल इंपॉर्टेंस रखते हैं। इंडिविजुअल इंपॉर्टेंस का मतलब ये है कि जैसे आपने अगर कोडिंग डिकोडिंग की है तो उसका ब्लड रिलेशनशिप के साथ थोड़ा थोड़ा संबंध हो सकता है, बट ब्लड रिलेशनशिप का कैलेंडर चैप्टर के साथ कोई रिलेशनशिप नहीं है। सीटिंग अरेंजमेंट एक डिफरेंट चैप्टर है। पजल कुछ हद तक सीटिंग अरेंजमेंट के लिए आपको सपोर्ट कर सकता है, आपने पजल्स ठीक से किए हैं, बट ऑल टुगेदर आप देखेंगे कि रीजनिंग का हर चैप्टर जो है अपने आप में यूनिक है, तो आपको रीजनिंग में ऐसा सच कोई दिक्कत आएगी नहीं। जैसे मान लो कोई स्टूडेंट है जिसने आज हमें ज्वाइन किया और एक ज्वाइन कर रहा है बीस दिन के बाद, तो उसे रीजनिंग में दिक्कत नहीं आएगी, बट मैथ्स वाले सेक्शन में दिक्कत आ सकती है। बट क्योंकि हमने प्ले लिस्ट बना रखी है तो कोई भी जब न्यू आएगा तो उसे वहीं से बिगिन करना है जहाँ से हमने उसको डायरेक्शन देनी है। तो ऐसा नहीं कि ऐसा कोई रैंडमली बीच में आएगा तो उसे दिक्कत होएगी इस कोर्स को ज्वाइन करने में या कंटिन्यू करने में।
हमारा बेसिक पर्पज़ क्या है? कम्युनिटी आप लोगों की बनाना, और आप लोगों की कम्युनिटी में हम एक जैसे जिस तरह से उदाहरण के तौर पे हम एक ऐसा रोल प्ले करेंगे जहां हम एक बॉल फेंकेंगे और आप सबको बॉल कैच करनी है, राइट। ये हमारा रोल है सिर्फ बॉल फेंकने का। आप उसे कैच करेंगे और जो कैच नहीं कर पाएगा उसकी उसमें क्या दिक्कत है हम उसको सॉल्व करेंगे। तो हमारा जो रोल है एक तरह से एड्रेस करने का है उस प्रॉब्लम को कि कौन सा बच्चा है जल्दी कैच कर पा रहा है, कौन सा नहीं कैच कर पा रहा है। तो बॉल फेंकने का हमारा यहाँ पे रोल है, जो आई थिंक आप इस बात को मेरे समझे होंगे। रीज़न के बाद हम फोकस करने वाले हैं English और Hindi वाले सेक्शन पे। तो English और Hindi वाला जो सेक्शन है, Hindi तो आप जानते हैं कि कई जो Hindi मीडियम के स्कूल के बच्चे आते हैं उनको यहाँ दिक्कत नहीं है, बट English की आप बात करेंगे, English में दिक्कत हो सकती है। English में क्या करेंगे हम, English में टेंसेस वाला पार्ट पहले डील करेंगे। टेंसेस में जैसे वर्ब की क्लैरिटी आपको होनी चाहिए, वर्ब्स, राइट, ज़्यादातर आप यहाँ अटकते हैं। बेसिक टेंसेस में आपको बेसिक्स जानकारी चाहिए, वो आपको वहाँ दे देंगे। वोकेबलरी के ऊपर हम स्पेशल काम करेंगे ताकि एक इंटरेस्ट बिल्डअप आपका हो कि हमने रोज़ न्यूज़पेपर से कुछ वर्ड्स कलेक्ट करने हैं। हम कहीं भी कुछ भी English का पढ़ते हैं तो एक इंटरेस्ट बिल्डअप हो वर्ड्स कलेक्ट करने में। तो जैसे मैंने कहा टेंसेस, वर्ब्स और टेंसेस में तो बहुत सारी चीज़ें और भी आती हैं, पर ज़्यादातर मैंने पाया जैसे वर्ब्स हैं आप वहाँ अटकते हैं, या जैसे सपोज़ कंजक्शन है आप यहाँ बहुत अटकते हैं। एग्ज़ाम में ज़्यादातर टेंसेस वाले पोर्शन से क्वेश्चन आते हैं, प्रपोजिशन से, तो यहाँ क्लैरिटी बहुत कम है कई बच्चों को। तो ऑल टुगेदर हम सारी बातें यहाँ से देखेंगे। जो पैटर्न हमारा ओल्ड था, जैसे मैथ्स के लिए है या बाकी सर ने बताया, उसी पैटर्न पे ही ये भी डील किया जाएगा। हम आपको मटेरियल देंगे, आप उस मटेरियल पे काम करेंगे दिए हुए समय में। यहाँ समय काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होगी, और आप दिए हुए समय पे वो टास्क फिनिश नहीं करते हैं तो फिर आप एक दायरे में आएंगे और उस दायरे के अंदर हम डिफरेंट तरीके से काम करेंगे आपके साथ, राइट। तो जो ऑनेस्टली यहाँ काम करेगा उसके साथ वैसे वैसे डील किया जाएगा। Hindi की बात जहाँ तक है तो Hindi के ऊपर मैं ज़्यादा स्ट्रेस देना नहीं चाहता। Hindi के बारे में हमारे बहुत सारे बच्चे बहुत कुछ जानते हैं। मटेरियल हम दे देंगे आपको, मॉक देंगे, और जहाँ जहाँ आपको डाउट आएगी उस डाउट का हम सोल्यूशन देंगे। सही है। तो जी ये हमने जो बातें हैं वो कही हैं। मैं फिर कहता हूँ अंततः कि हमारा जो इसमें रोल है वो सिंपली एक मेंटोर का है, राइट। हमारा पर्पज़ आपको पुश करना आगे ताकि आप डिस्ट्रैक्शन से बचें।
आपको हम टारगेट्स देंगे, जिन टारगेट को अचीव करने का आप प्रयास करेंगे, और इससे हम एज कम्युनिटी आगे जाएंगे। तो हम एक हेल्दी कम्युनिटी बिल्डअप करेंगे इस इनिशिएटिव के ज़रिए। और हिमाचल प्रदेश या हिमाचल प्रदेश के बाहर जितने भी हमारे लोग हमसे जुड़ते हैं, इसके ज़रिए हमारा एक ही पर्पज़ रहेगा, to give the selection, ultimate selections and create toppers out of this program. ये हमारा अल्टीमेट पर्पज़ है। तो इसके बाद भी कुछ छोटा होगा, कुछ आपके डाउट्स होंगे तो आप कमेंट सेक्शन के ज़रिए आप कमेंट कर सकते हैं।